नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ Chandan Patel और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक बार Lancer Container पे। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस स्टॉक ने दो सौ बीस रुपये का हाई बनाया, फिर वहाँ से इस स्टॉक में करेक्शन देखने को मिला, लगभग ये दो सौ छः रुपये का लोअर सर्किट मारा है। आप यहाँ पे देख लीजिए लगभग इस स्टॉक में देखिए इस स्टॉक का जो अपर सर्किट था दो सौ सत्ताईस रुपये साठ पैसे था, लेकिन ओपनिंग हुई इसकी दो सौ बीस रुपये पे और वहीं से ये हाई बनाया और लगभग इसका जो लो था दो सौ छः रुपये का। और देखिए तुरंत ये डाउन सर्किट नहीं मार दिया, इस स्टॉक में थोड़ा सा trading हुआ। आप देख सकते हैं, देखिए मैं अगर वन आवर्स का चार्ट लगाऊं तो आप देख पा रहे होंगे कि इस स्टॉक में देखिए वन आवर्स का नहीं, मैं आपको यहाँ पे दस मिनट का चार्ट लगाता हूँ, फिर आपको पूरा क्लियरली समझ में आएगा। आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे माल भी उठा है, कितना ज़बरदस्त माल भी उठा है इस स्टॉक की गिरावट में, और कुछ माल बहुत ज़्यादा सेल हुए हैं। देखिए यहाँ से ये स्टॉक जब गिरा है इतनी ज़बरदस्त तेज़ी से, फिर इस स्टॉक में तेज़ी देखने को मिली है, लगभग दो सौ बारह रुपये के आसपास ये स्टॉक गया था। और फिर यहाँ पे एक डाउन सर्किट का सिलसिला चला, फिर उसके बाद एक बार स्टॉक खुला, फिर डाउन सर्किट, फिर स्टॉक खुला, फिर डाउन सर्किट पे ही ये स्टॉक बंद हुआ है। तो देखिए आपके आ, हाथ में एक आ, अच्छी अपॉर्चुनिटी थी कि अगर आपको इतना बड़ा अगर प्रॉफिट हो रहा होगा या कोई भी अगर साठ परसेंट का भी प्रॉफिट हो रहा होगा तो आप मतलब कुछ माल बेचकर निकल गए होंगे। ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा में बेच के निकल जाइए, नहीं, ऐसा नहीं है। आप इंतज़ार करिए ऐसे स्टॉक का कि एक अच्छी पोजीशन पे मिले और आप वहाँ पे निकलने का आपको चांस भी मिले। देखिए आज एक फुली निकलने का चांस था, आप अगर निकल गए होंगे तो कोई बात नहीं, और अगर आप नहीं निकले होंगे तो आपको Profit Book करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कोविड का टाइम चल रहा है और बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आने वाले समय में हो सकती है। देखिए मैं आपको पैनिक नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपको मैं इतना बता रहा हूँ कि ये अपने लगभग हाई पर ही ट्रेड हो रहा है। आप ध्यान से देखिए, अपने हाई पर ही ट्रेड हो रहा है, तो आपको थोड़ा बहुत तो मतलब Profit Book करना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, थोड़ा बहुत Profit Book करना आपको बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इस स्टॉक में अगर गिरावट आएगी तो कितनी गिरावट हो सकती है ये कोई संभव नहीं है, लेकिन अगर गिरावट होगी अगर गिरावट होगी तो लगभग लगभग जो सपोर्ट का लेवल है वो एक एक सौ बीस रुपये से लेके डेढ़ सौ रुपये के आसपास तक का सपोर्ट का लेवल एक बनेगा और ज़्यादा बड़ा सपोर्ट का लेवल एक सौ बीस रुपये का बनेगा। तो देखिए, मैं ये नहीं बोलता हूँ कि ये एक सौ बीस रुपये तक गिर सकता है, लेकिन मार्केट है, Stock Market है, कुछ भी हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी चाहिए और लंबे समय के जो इन्वेस्टर हैं वो थोड़ा सा भी वेट करें, थोड़ा सा वेट करें, किस हिसाब से माहौल आ, होता है उस स्टॉक, उस हिसाब से यहाँ पे वो बिकवाली या माल उठाने की कोशिश करें, लेकिन अभी थोड़ा सा वेट करें। जैसे ही मार्केट सुधरता है, माहौल सुधरता है, ये स्टॉक सुधरता है, तो आप इस स्टॉक में एक नई पोजीशन बनाने की कोशिश करें। अब बात रह गई कि जो इस स्टॉक में ऑलरेडी निवेश हैं वो क्या करें। वो मैंने आपको बता दिया कि आपको Profit Book करना बहुत ही ज़रूरी है। इतना आप कर लीजिए कि जो आपका पैसा लगा है, जो आपका पैसे से आपने माल उठाया है, वो पैसा आप प्रॉफिट के तरीके से आप बुक कर लीजिए, ठीक है, और जो आपका प्रॉफिट है वो रहने दीजिए। ये पहला नियम आप तो ये कर सकते हैं, या आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं इस स्टॉक में और धीरे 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 करके एक समय पे अपना माल निकालते जाएं। अभी देखिए कल कैसी सिचुएशन बनती है उसके हिसाब से हम देखेंगे कि इस स्टॉक में हम किस प्रकार से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या आ, सेल आउट करके एग्जिट कर देते हैं, ठीक है। वो सब अभी कल देखेंगे, अभी एक दो दिन तक चलने दीजिए। अभी आज का है, आज तो ऐसी ही सिचुएशन है, कल देखते हैं क्या होता है, फिर उसके हिसाब से हम ट्रेड करेंगे। देखिए मार्केट में जो एक नया कोविड का जो वर्जन आया है, ठीक है, वो बहुत ही घातक साबित हो रहा है साउथ अफ्रीका में। तो इसीलिए सब बहुत ही घबरा के बेच रहे हैं कि इतना ज़्यादा लॉकडाउन हो जाएगा, ऐसा वैसा कुछ। देखिए लॉकडाउन की सिचुएशन तो नहीं हो सकती है, लेकिन कुछ बड़े-बड़े शहरों में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं होगी जितना पहले लॉकडाउन में था, ठीक है ना। कुछ ना कुछ तो होगा। और इस पे स्पुतनिक वी जो वैक्सीन है वो भी कारगर साबित हुई है और कोई उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी पहले जैसी। लेकिन फिर भी आपको अगर प्रॉफिट हो रहा हो तो आप प्रॉफिट ज़रूर बुक कर लें, मेरा यही कहना है, ठीक है ना। Okay, thank you friend.